नमस्कार साथियों, the dignity के यूट्यूब चैनल में मैं आशुतोष आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में Rajasthan सरकार द्वारा एक आपकी एडॉक में या कहा जाए तो संविदा में एक जो भर्ती निकाली गई है उस भर्ती की चर्चा करने वाले हैं और इस वीडियो में आपको इस भर्ती के बारे में संपूर्ण जानकारी मिलेगी। उम्मीद है आप वीडियो अंत तक देखेंगे। यदि आपको वीडियो पसंद आता है तो आप चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, ठीक है। बहुत सारे बच्चों के और बहुत सारे विद्यार्थियों के दिमाग में ये प्रश्न आ रहा होगा कि सर ये संविदा की भर्ती है, आज तो हम भर्ती हो जाएंगे लेकिन तीन साल बाद हमें निकाल दिया जाएगा, हम कैसे आपका जो है अपना अपना भविष्य जो है निर्धारित करेंगे। तो उसके लिए देखिए आपका सबसे महत्वपूर्ण वर्तमान समय पर दोस्तों क्या है, आपका कार्य करना, ठीक है। क्योंकि जब आप कार्य करते हैं आपकी परचेजिंग पावर बढ़ती है। जरूरी नहीं है कि वो संविदा का, आपने देखा संविदा में बहुत सारे टीचर्स आपके जो है वो भर्ती होते हैं, फिर आगे जाकर वो योग्यता अनुसार परमानेंट होते हैं। तो सरकार जो है वो सीधी भर्तियां भी निकालती है। ये भर्ती एकदम सीधी भर्ती है, इसमें आपका जो है सीधे आपसे योग्यता मांगी गई है कि आपका जो दसवीं की मार्कशीट है वो आपके पास होनी चाहिए और बाकी चर्चाएं आगे हम करेंगे, ठीक है। अब जैसा कि आप देख रहे हैं ये स्क्रीन में ऑथेंटिक आपका नोटिफिकेशन है, आप इस नोटिफिकेशन को Rajasthan सरकार की वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। बड़ा सिंपल इशू है। और अगर आपको लगता है कि सर हमें जो है ये नहीं मिल रहा है तो आप इस वीडियो के लिंक में आप चले जाइएगा, वहां आपका जो डिस्क्रिप्शन है वहां आपको ये लिंक मिल जाएगी, है ना। अब देखिए सामने दिया हुआ है कि भाई ये बस सारथी योजना है, इसके अंतर्गत ये संविदा की भर्ती निकाली जाएगी Rajasthan राज्य पथ परिवहन निगम द्वारा, ठीक है। अब अगर मैं बात करूं तो आपके दिमाग में आएगा सर ये कब से चालू होगा, तो देखिए ये चालू होगा आपका योजना, ये आपकी जो है ये सामने लिखा हुआ है, आपकी ये योजना एक मई 2023 से प्रभावी होगी। एक मई 2023 से सारथी योजना चालू होगी। अब आपको भी पता है कि Rajasthan में नए जिलों की आपका जो है निर्माण किया गया है, प्लस चुनावी आपका वर्ष है, तो बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो आपको उपहार स्वरूप मिलेंगी। तो यदि आप उसका लाभ उठा लेते हैं तो इसमें कोई नुकसान नहीं है, है ना। तो आपकी एक मई 2023 से ये योजना प्रारंभ होगी। अब इसके आगे की चर्चा कर लेते हैं कि इस योजना में क्या-क्या है, ठीक है। अब जैसे कि आप देख रहे हैं यहां पर आपका पहला पॉइंट बना है नंबर दो में कि पात्रता क्या-क्या होनी चाहिए, एलिजिबिलिटी क्या होनी चाहिए। सीधे-सीधे लिखा हुआ है किसी भी मान्यता प्राप्त बोर्ड से दसवीं या उसके बराबर की आपके पास क्या होनी चाहिए, आपकी मार्कशीट होनी चाहिए। प्लस सबसे इंपॉर्टेंट आपके पास परिचालक का लाइसेंस होना चाहिए, मतलब आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए। प्लस दो राजपत्रित अधिकारी गजटेड ऑफिसर से जो सत्यापित आपका जो चरित्र प्रमाण पत्र है, कैरेक्टर सर्टिफिकेट है, वो होना चाहिए। प्लस न्यायालय अथवा पुलिस थाने में कोई आपराधिक प्रकरण लंबित नहीं होने से संबंधित शपथ पत्र। क्या बोल रहा हूं मैं, कोई भी मामला लंबित नहीं होना चाहिए। अब यहां पर बहुत सारे आपका जो है वो डाउट आते हैं, सर मेरा मामला पहले था लेकिन उसमें जो है मेरा विवाद सुलझ गया है, तो क्या मैं एलिजिबल हूं? तो आप बिल्कुल एलिजिबल हैं। मामला लंबित नहीं होना चाहिए, आपका जो है पेंडिंग नहीं होना चाहिए अगर उसमें फैसला हो चुका। भाई कई बार आपका जो है पारिवारिक मामले में आपका कई बार ऐसे आपके समय परिस्थितियां आ जाती हैं कि वाद विवाद में आपका जो है केसेस हो जाते हैं, है ना। तो आपके पास एक नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट होना चाहिए कि भाई आपके पास कोई लंबित मामला नहीं है। इसी के साथ साथ सेवानिवृत्त परिचालक चालक भी इस योजना के लिए पात्र होंगे, मतलब जो पहले ड्राइवर थे और रिटायर हो चुके हैं वो भी अगर चाहें तो वो आपका जो है अप्लाई कर सकते हैं। अब आपके दिमाग में आएगा कि सर इसकी आयु सीमा कितनी है। आयु सीमा की अगर बात की जाए तो आयु सीमा है 18 वर्ष से 65 वर्ष, तो बहुत बड़ा एक आपका लार्ज कैप है ये 18 से 65 वर्ष, आप समझ रहे हैं दोस्तों। तो 18 से 65 बहुत बड़ा एरिया और सरकार मतलब एक बहुत बड़े पैमाने पर ये एडॉक भर्ती करने वाली है, ठीक है। चलिए अब इससे आगे पढ़ते हैं, देखते हैं क्या है इसमें। भाई बस सारथी की संख्या, ठीक है। अब संख्या की अगर बात की जा सके तो अभी बस सारथियों की संख्या जो है शेड्यूल के अनुसार अभी बताई जाएगी, है ना। अभी कोई निर्धारित नहीं है कि कितनी होनी है, लेकिन आपका जो है वो बता दिया गया है। अब कार्य क्या करना है वो कार्य आपको पता है भाई, यहाँ दिया गया है कि आपका जो निगम है, जो आपका <coughs> म्युनिसिपालिटीज है, है ना, उसके द्वारा आपका जो किराया निर्धारित किया जाएगा वो आपको वसूल करना है, टिकट आपको जारी करना है, ठीक है, और बाकी सारी चीजें वो आपको यहाँ पर व्यवस्थित दी गई है कि भाई क्या-क्या काम करना है, सामान्य काम वो यहाँ पर दिए हुए हैं, ठीक। इसके साथ साथ निर्धारित बस स्टैंड में यात्री भर चढ़ाया उतारा जाएगा, जो भी आपका मतलब माल वाहक, अगर माल आपका जो है वो चढ़ाना उतारना, उसमें भी आपको सहयोग करना पड़ेगा, ये यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है। अब इसके आगे ये आपका जो है एक अनुबंध या कॉन्ट्रैक्ट होगा आपका एक प्रकार से, है ना, और किसके किसके बीच होगा वो यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है। अब इसके आगे अगर आप देखें तो लक्ष्य निर्धारण क्या है, क्यों निकाली जा रही भर्ती, क्योंकि भाई देखो कोरोना के बाद बहुत सारे लोग बेरोजगार हुए हैं, तो उन सभी की परचेजिंग पावर या क्रय शक्ति जो है उसे बढ़ाने के लिए इस योजना को लागू किया जा रहा है, ठीक है। आप इसे देख सकते हैं बाकायदा। अब अगर इसकी बात की जाए धरोहर राशि, ठीक है, मतलब आपसे कुछ पैसा जमा कराया जाएगा, ठीक है, आपका <coughs> लगभग 20% आपसे लिया जाएगा, ठीक है, बकाया राशि या धरोहर, ताकि आपके पास पैसा रहे, है ना। ऐसा नहीं कि टिकट काटते समय आपका जेब एकदम खाली हो जाए, बहुत सारी चीजें हैं वो यहाँ पर लिखा हुआ है। वसूली आपका लिखा गया कि अगर कोई किसी ने आपने टिकट काट दी और पैसा नहीं मिला तो वो वसूली आप करेंगे, ठीक है। तो ये सारी चीजें यहाँ पर दी गई हैं, आप एकदम जो है बढ़िया आराम से इसको पढ़ सकते हो, ठीक है। एक बार में प्रकरण जो है ऐसा नहीं होना चाहिए कि भाई आप ड्राइवर तो बन गए या आप अनुबंध में तो आ गए, लेकिन आपका जो कैरेक्टर है वो थोड़ा सा अजीब है, ऐसा नहीं करना है, क्योंकि वो सारी आपकी परिस्थितियां यहाँ पर लिखी हुई हैं कि भाई एक बार में 10 या 10 से अधिक बिना टिकट यात्री का प्रकरण नहीं होना चाहिए कि आपने सबको ही फ्री में यात्रा करवा दी, ठीक है, है ना। भाई आपने कहा कि चलो भाई ये तो घर की बस है तो आ जाओ सब कोई बैठो, बढ़िया बारात लेके चलते हैं, तो ये सब भी नहीं करना है कि भाई एडॉक की नौकरी तो है, है ना। तो वो एक आपकी कहावत चलती है कि भाई नौकरी जो है और आपका जो है इसे जो है उसी हिसाब से करना चाहिए जिस हिसाब से आप कर सको। तो भाई एडॉक है तो आप सोचो कि अरे चलो कोई नहीं, आप फैमिली टूर करा देते हैं, तो ऐसा नहीं है ना। अब यहाँ पर आपका वेतन दिया भाई देखो दस हजार किलोमीटर तक वेतन तेरह हजार है, इससे अगर ऊपर जाते हो आप, है ना, तो आपका वेतन फिर आपको बढ़ाकर मिलेगा, जितने किलोमीटर आप जाते हैं वो आपको मिलेगा। अवकाश की बात की जाए देखो चार दिन छुट्टी मिलेगी, है ना। अब अगर आपको कंटिन्यू छुट्टी चाहिए, क्योंकि देखिए एडॉक की नौकरी है तो कंटिन्यू छुट्टी तो मिल नहीं सकती, अगर चाहिए तो दस दिन पहले सूचना देनी पड़ेगी, उसके बाद छुट्टी मिल सकती है, लेकिन वेतन नहीं मिलेगा आपको। ये क्लियर क्लियर यहाँ लिखा है, ये देखिए दस दिवस का अवकाश जो है स्वीकृत किया जाएगा, लेकिन आपको पहले बताना पड़ेगा, ठीक है। चलिए इसी तरह के ये निर्देश यहाँ पर दिए गए हैं कि वो जो मशीन है, आजकल मशीन से टिकट कटती है, तो उसकी आपको जो है पूरी तरह से व्यवस्था रखनी है, और ये सारी चीजें इसमें दी गई हैं। और मोटा मोटा अगर देखा जाए तो भाई देखो योग्यता है दसवीं, आयु सीमा है अठारह से पैंसठ, है ना, वेतन है तेरह हजार, मई से कार्यक्रम चालू होने वाला है। तो यदि आप चाहें तो इस वैकेंसी का लाभ उठा सकते हैं, एडॉक में है, आगे जाकर हो सकता है परमानेंट हो जाए। तो काम देखिए काम है, है ना। आ, कई बार चाय वाले जो है वो करोड़ों के आपके जो है फ्रेंचाइजी बांटने लगते हैं, तो आप ये मत सोचें कि काम है छोटा है, नहीं, काम काम होता है। आपकी क्रय शक्ति बढ़ेगी तो अपने आप आपके जो सपने हैं वो भी बड़े होंगे, अभी थोड़े छोटे हैं। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।